मित्रो यह किलमोडा दारू हल्दी भी से करते हैं यह जाड़ी नुमा बहुँ साकी है पांत साथ पिटू उचा कांटेदार बनस्पती है इसके कांटे सुई जैसे नुक्विले लगभग एक इंच लंबे तीन-तीन के गुच्छे में होते हैं इसकी पत्यां भी किनारों से कांटेदार छोटे-छोटे लंबवत चबाने में खटी होती हैं इसकी छाल और लकडी पीले रंकी तता फूल भी पीले गुच्छों में आते हैं इसका फल भी गुच्छों में पहले हरे रंका पकने के बाद गहरा नीला हो जाता है दाने छोटे-छोटे, खटे, मीठे, श्वातके और अंदर बीट से भरे रहते हैं इसे खानी के बाद दान और मुह नीले रंक से रंक जाता है तता 24-25 घंटे तक बरकरार रहता है किलमोडा मै जून में पककर त्यार हो जाता है इसे छोटी चणिया बहुत खाती है, आसबास के पत्थरों को अपनी बीट से नीले रंग में रंग देती है किलमोडी की जड़ों में बर्बेरियन, एलकोलाइट पाय जाता है किलमोडा ब्रण, प्रमेह, कंडू, बिशर्फ, तचादोस, बिसविकार, कार्ण तथा, नेत्र रोग, गरवाशय, जुर रोगों में उपयोगी है इसके फलों में मिलिक, ट्राइट्रिक तथा, शाइट्रिक अम्र पाय जाते हैं यह मदुमेह में बहुत लाबदायक तथा, रक्त गुरुकोज के लिए महत्पोन माना गया है यह लीबर, सिरोसिस, पीलिया, बुखार, सूजन, रक्त, बाबासी, रक्तस्राव, गठ्या, तचारोग, मासिक धर्म, आजी में बहुत लाबदायक आउस्दी है इसमें अनेक आउस्दी गुण बिद्धमान है, यह आरवेदिक आउस्दियों में तक्तों से भरपूर अनेक रोगों में अनेक परकार के योग बनाकर उप्योग किया जाता है 1990 के देशक में इसका अत्यधिक निर्दयताफूर दोहन करने से इसकी उपलबदा बहुत कम हो गई है अमर्त समाने से मालई आउस्दी का पोर्षन रक्षन करते रहना चाहिए ताकि आने वाली पीडियां भी इसके आउस्दी गुणों से लाभावन्तित होती रहें धन्यवाद